नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और कक्षा 10वीं और 12वीं बोर्ड के लिए सभी विषयों पर हमारी Abhipsa की टीम की तरफ से आपको ये क्लासेस अवेलेबल कराई जा रही हैं। हमारे एप्लीकेशन में भी ये क्लासेस अवेलेबल हैं, वहाँ पर एडिशनल कंटेंट भी मिलते हैं जैसे कि important question, short notes, mind map. तो आप हमारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आइए बढ़ते हैं आगे और आज हमारी चर्चा का विषय है प्रकाश का विवर्तन। ये होता क्या है, इसको किस तरीके से ऑब्जर्व किया जाता है, इसके कारण क्या हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम एक एक करके सीखेंगे। सबसे पहले आप जो है ये समझने का प्रयास करें कि प्रकाश का विवर्तन होता क्या है। चलिए चलते हैं थोड़ा आगे और यहाँ देखते हैं। मान लेते हैं कि हम जो है हाइजेन का प्रिंसिपल उसके हिसाब से गणनाएं कर रहे हैं। तो कोई भी स्रोत होता है जहां से प्रकाश की तरंगें उठ रही होती हैं, वह तरंगें हमेशा गोलीय आकार में आगे बढ़ रही होती हैं, ठीक है। और गोलीय आकार में आगे बढ़ते बढ़ते फिर जो है इस तरीके से ये गोले बड़े होते जाते हैं और आपको जो है तरंगें आगे बढ़ती हुई दिखाई देती हैं। यहाँ पर ऐसा होता है कि इन तरंगाग्रों के किसी भी बिंदु को हम जो है द्वितीयक स्रोत मान सकते हैं और यहाँ पर से भी हमें पुनः प्रकाश की नई तरंगें निकलती हुई दिखाई देंगी जो पीछे की ओर नहीं बढ़ती लेकिन आगे की ओर बढ़ रही होती हैं। इस ये जो है कंसेप्ट हाइगेन का है और इसे इन्हें हम तरंगाग्र कहते हैं। अब आप जो है कल्पना कीजिए कि किसी भी स्रोत से प्रकाश की कुछ तरंगें इस प्रकार से आ रही हैं और वह लगभग एक दूसरे के समांतर हो चुकी हैं क्योंकि स्रोत की दूरी बहुत ज़्यादा है। ऐसी स्थिति में यदि इसके मार्ग में कोई व्यवधान आ जाता है, प्रकाश की किरणों के मार्ग में कोई व्यवधान आ जाता है, तो हम व्यवधान के किसी एक बिंदु को प्रकाश का द्वितीयक स्रोत मान सकते हैं। और ऐसी स्थिति में यहाँ द्वितीयक स्रोत हो जाने के बाद में यहाँ से पुनः एक नए स्रोत की भांति गोल गोल तरंगाग्र आगे बढ़ते हुए हमें दिखाई देंगे। यह घटना कुछ इस प्रकार से होती है कि अगर प्रकाश सिर्फ प्रकाश की सीधी किरण की भांति व्यवहार करता तो हमें इस व्यवधान के ऊपर हमें जो है यहाँ पर जो है रोशनी यानी कि प्रकाश नज़र आता, लेकिन नीचे वाला हिस्सा जो है बिल्कुल अंधेरा होता। लेकिन यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि क्योंकि यहाँ पर प्रकाश का द्वितीयक स्रोत है और यह तरंगों की भांति व्यवहार कर रहा है, इसलिए सिर्फ इस हिस्से में नहीं बल्कि इसके नीचे भी हमें प्रकाश का दीप्त प्रदेश यानी कि दीप्त क्षेत्र मिलेगा। यह घटना जो है प्रकाश के आ, तरंग प्रकृति के बारे में जो है पुष्टि करता है। अब जब कभी भी इस प्रकार का व्यवधान आता है तो हमें प्रकाश की किरणें जो है अपने रास्ते से मुड़ती हुई प्रतीत होती हैं और वो जो है तरंगों की भांति व्यवहार कर रही होती हैं। इन्हीं चीज़ों को जो है इसी घटना को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। अब विवर्तन की पुष्टि करने के लिए हमारे पास में एक प्रयोग है और उसी प्रयोग के बारे में हम बात करेंगे। चलिए आइए देखते हैं कि जब प्रकाश तरंगों के मार्ग में कोई अवरोध आता है तो वह तरंगें किसी छिद्र से गुजरती हैं तो तरंगें अवरोध या छिद्र के किनारों पर आंशिक रूप से मुड़ जाती हैं और इसी घटना को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। हमने हाइगेन के प्रिंसिपल से इस घटना को समझने का प्रयास किया। अब आगे जो है हम क्या देख रहे हैं कि यह चित्र है भाई, इस चित्र में आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पर जो है प्रकाश की द्वितीयक स्रोत के उपस्थिति के कारण प्रकाश की किरणें गोलाकार निकल रही हैं, जबकि इसके पहले जो है प्रकाश की समांतर तरंगाग्र हमको दिखाई दे रहे थे। ठीक है, अब इस घटना के बाद में जो है विवर्तन और हाइगन के सिद्धांत को हम लोगों ने चर्चा कर लिया, द्वितीयक स्रोतों के बारे में भी बातें कर ली, और अब हम आगे बढ़ेंगे कि विवर्तन दो प्रकार के होते हैं। विवर्तन दो प्रकार के होते हैं, ये दोनों प्रकार के विवर्तन अलग-अलग वैज्ञानिकों के कारण हैं, और फ्रेनेल और फ्राउनहोफर इन दोनों के विवर्तन के बीच में जो क्या अंतर होता है इसके बारे में दो हज़ार बाईस में जो है प्रश्न भी पूछा गया था। तो एक फ्रेनेल विवर्तन है और एक फ्राउनहोफर विवर्तन है। अब देखिए कि यहाँ पर फ्रेनेल विवर्तन में जो है प्रकाश की का जो स्रोत है वह कैसा है, वह जो है एक निश्चित दूरी पर है, एक सीमित दूरी पर है, और वहाँ से जो प्रकाश की किरणें आ रही हैं वो इस तरीके से विवर्तित होती हुई हमें नजर आ रही हैं। ठीक है, तो इस प्रकार के विवर्तन में स्रोत और पर्दा दोनों ही अवरोध से सीमित दूरी पर होते हैं और आपतित प्रकाश गोलाकार या बेलनाकार होता है। ये चीज हम लोगों को ये पहला नियम मतलब पहला अंतर हो गया, और आपतित प्रकाश गोलाकार या बेलनाकार होता है यह दूसरा हो गया। इस बात पर निर्भर करेगा कि प्रकाश स्रोत बिंदुवत है या रैखिक है। तो यहाँ पर प्रकाश स्रोत के ऊपर जो है निर्भरता होती है और विभिन्न बिंदुओं से चलने वाली द्वितीयक तरंगिकाएं समान कला में नहीं होती और ऋजु कोण द्वारा विवर्तन फ्रेनेल प्राप्त होता है। तो यह कैसी होती है, ऋजु कोणीय विवर्तन है। हमारे पास में जो है तो तीन अंतर आ गए। पहला कि अवरोध जो है सीमित दूरी पर होता है, दूसरा कि जो है प्रकाश जो है वो गोलाकार या बेलनाकार दिखाई देता है, और तीसरा कि यहाँ पर ऋजु कोणीय विवर्तन दिखाई देता है। अब जो है फ्राउनहोफर विवर्तन, तो इस प्रकार के विवर्तन में स्रोत और पर्दा दोनों ही अवरोध से अनंत दूरी पर होंगे। पहली बात तो यह है कि यहाँ पर दूरी अनंत है, वहाँ पर सीमित थी। इसके लिए अवरोध पर आपतित प्रकाश किरणों को उत्तल लेंस की सहायता से एकांतर किया जाता है, मतलब हम जो है उसको समांतर, यहाँ पर समांतर होना चाहिए, समांतर किया जाता है। इसके बाद में जो है अगली बात क्या है, यहाँ पर जो है किरणों को अन्य उत्तल लेंस की सहायता से पर्दे पर फोकस किया जाता है और स्पष्ट है कि अवरोध पर आपतित तरंगाग्र समतल तरंगाग्र होता है, तो हमको समतल तरंगाग्र मिलता है, जबकि यहाँ पर ऋजु कोणीय तरंगाग्र दिखाई दे रहा है। ये जो है अंतर हो गया। आगे की बात करेंगे कि एकल स्लिट द्वारा प्रकाश का विवर्तन होता किस प्रकार है। यहाँ पर जो है प्रकाश का, अब हम लोग जो है ये फ्राउनहोफर विवर्तन की ही यहाँ पर जो है पुष्टि कर रहे हैं। तो फ्राउनहोफर विवर्तन में हम लोगों ने प्रकाश का एक स्रोत ले लिया एस वन, और इस स्रोत के कारण जो है प्रकाश की जो किरणें निकल रही हैं या इनके जो है तरंगाग्र कैसे हैं, गोलाकार हैं, इनको जो है समांतर करने के लिए हम लोगों ने एक लेंस लगा दिया। अब यहाँ पर हमको समांतर तरंगाग्र दिखाई दे रहे हैं और ये समांतर तरंगाग्र जब किसी छोटे से छिद्र से होकर गुजरेंगे तो प्रकाश की किरणें अपने मार्ग से थीटा कोण पर मुड़ जाती हैं। इसकी पुष्टि करने के लिए जो है अब हम क्या कर रहे हैं, अब यहाँ पर देखिए कि जो किरणें जो है मुड़ गई हैं उनको फिर से जो है हम एक जगह फोकस करेंगे पर्दे पर, ताकि हमको समांतर एक सतह पर जो है इस तरीके का जो है पैटर्न दिखाई दे। ये फ्रिंज वाला पैटर्न है जैसे कि हम लोगों ने यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में देखा था। अब आगे की घटना के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है प्रकाश की, अब आपको क्या मानना चाहिए, चलिए मैं हम जो है कुछ मान लेते हैं। ये मानने की बात क्या है, देखिए अगर जो है प्रकाश की किरणें जो है इस प्रकार से जो है ये हमारा तरंगाग्र है, यहाँ पर अगर आप किरणें देखेंगे तो मान लीजिए कि बहुत सारी किरणें इस प्रकार से निकल रही हैं। अब क्योंकि ये मुड़ी हुई किरणें हैं तो वो जो है ये कहीं पर जाकर जो है जुड़ने वाली हैं, ठीक है। अब हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पर कुल मिला के 100 किरणें हैं और ये 100 किरणें जो है यहाँ पर जाकर जुड़ने वाली हैं। अब मान लेते हैं कि जो पहली किरण है उसका जो है, उसका जो तरंग दैर्ध्य, मतलब इस दूरी को अगर मैं तरंग दैर्ध्य के बराबर मान लूं, ए बराबर लैम्डा मान लूं, तो यहाँ पर जो है क्या होगा कि ये जो दूरी है अब क्योंकि ये मुड़ी हुई है तो हर एक तरंग के जो है बीच में जो है कुछ पथ डिफरेंस आएगा। तो पहली वाली जो किरण होगी और वो जो लास्ट वाली किरण होगी, इन दोनों के बीच का जो पथ अंतर आने वाला है वो लैम्डा हो जाएगा। इसी तरीके से जो है अब इस तरीके से अगर हम लोग सोचें तो अब क्या होगा कि पहली किरण और आखिरी किरण, इन दोनों के बीच में जो है किसी भी प्रकार से आपको संपोषी या विनाशी किस प्रकार का व्यतिकरण दिखाई देगा। तो भाई यहाँ पर संपोषी व्यतिकरण के लिए हमारे पास में जो है कंडीशन क्या थी कि संपोषी व्यतिकरण के लिए, संपोषी व्यतिकरण के लिए, संपोषी व्यतिकरण के लिए जो है हमारे पास में आवश्यक शर्त ये थी कि पथ अंतर, पाथ डिफरेंस जो है वो एन लैम्डा के बराबर होना चाहिए। तो अब आप यहाँ पर बोल सकते हैं कि पहली पहली किरण और आखिरी किरण के बीच में पथांतर जो है वो लैम्डा है, तो इनके बीच में संपोषी व्यतिकरण होगा। लेकिन अब आप इस तरीके से सोचिए कि यदि इस पूरी दूरी को जो है हम दो बराबर हिस्सों में बांट दें तो ये वाला जाएगा लैम्डा बटा दो और इसके बाद की बची हुई दूरी फिर से क्या हो जाएगी, लैम्डा बटा दो। अब आप सोचिए कि अगर यहाँ पर कुल मिला के 100 किरणें हैं तो पहली किरण, पहली किरण और इक्यावनवीं किरण यानी कि इन दोनों के बीच का जो पथांतर होगा वो कितना हो जाएगा, पाथ डिफरेंस जो है यहाँ पर लैम्डा बटा दो हो जाएगा। और पहली और इक्यावनवीं किरण के बीच में जो है अब हम क्या देखेंगे, विनाशी व्यतिकरण, जिसके लिए जो है विनाशी व्यतिकरण के लिए जो है आवश्यक शर्त क्या थी, विनाशी व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्त थी कि इनके बीच में जो है पथांतर होना चाहिए lambda two N minus one, और यहाँ पर जो एन का मान अगर मैं एक ले लूँ तो जो है लैम्डा बटा दो यहाँ पर जो है उत्तर आ जाता है। तो अब जो है विनाशी व्यतिकरण हमको किसके किसके बीच में दिखाई दे रहा है, पहली और इक्यावनवीं किरण के बीच में विनाशी व्यतिकरण दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से दूसरी और बावनवीं किरण के बीच में जो है हमको विनाशी व्यतिकरण दिखाई देगा। तीसरी और तिरपनवीं जो है किरण के बीच में हमको विनाशी व्यतिकरण दिखाई देगा। क्योंकि यहाँ पर दो अलग अलग स्रोत नहीं है, इसीलिए इसी ए चौड़ाई के फ्रिंज से गुजरने वाली रेखाओं के बारे में जो है हम लोगों ने यह प्रेडिक्शन किया। तो अब अगर हमको जो है किसी जगह पर अदीप्त, अदीप्त फ्रिंज प्राप्त होता है तो अदीप्त फ्रिंज के प्राप्त होने के लिए आ, हमको जो है आ, क्या जो है एक कंडीशन आती है, ये है कि अगर जो है ये फ्रिंज की चौड़ाई जो है वो ए है, अगर जो है दोनों मतलब यहाँ पे स्लिट की चौड़ाई यानी कि उस छेद की चौड़ाई अगर ए है तो हमको अदीप्त फ्रिंज प्राप्त होने के लिए साइन थीटा का मान, साइन थीटा का मान किसके बराबर होना चाहिए, साइन थीटा का मान जो है एन लैम्डा के बराबर होना चाहिए, एन लैम्डा बटा ए के बराबर होना चाहिए। और इस तरीके से जो है हमको अदीप्त फ्रिंज प्राप्त होगी। अच्छा, दीप्त फ्रिंज प्राप्त करने के लिए अब आप सोचिए कि यहाँ पर जो है अगर ये चौड़ाई जो है वह तीन लैम्डा, तीन लैम्डा बटा दो के बराबर होगी तो हम इसे तीन बराबर बराबर हिस्सों में बांट पाएंगे। यहाँ पर जो है लैम्डा बटा दो, फिर यहाँ पर जो है बचा हुआ हिस्सा लैम्डा बटा दो, और उसके बाद में फिर से तीसरा वाला हिस्सा और ये भी लैम्डा बटा दो। अब ऐसी स्थिति में क्या होगा कि अगर मान लेते हैं 150 कुल मिला के किरणें यहाँ से हो करके गुजर रही हैं, तो पहली किरण और पचासवीं किरण के बीच में जो है, पहली किरण और इक्यावनवीं किरण के बीच में जो है हमको विनाशी व्यतिकरण नजर आएगा। और इसी तरीके से दूसरी और बावनवीं, तीसरी और तिरपनवीं, तो यहाँ जो है इस हिस्से की जितनी भी किरणें हैं वह इस हिस्से की पूरी किरणों के साथ में विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न कर लेंगी और यहाँ पर जो है इनका जो प्रभाव हो जाएगा वो नष्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ लैम्डा बटा दो हिस्से में जो है बची हुई जो किरणें हैं, इन किरणों के द्वारा जो है वहाँ पर दीप्त फ्रिंज की स्थापना होगी। इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर दीप्त किरणों के लिए जो है जो आवश्यक शर्त है, दीप्त फ्रिंज के लिए, फ्रिंज के लिए जो आवश्यक शर्त है वो है साइन थीटा का मान वो two n minus one lambda n n two n minus one lambda और बटा ए इसके बराबर होनी चाहिए। अब इस तरीके से जो है हम लोगों को बीच में, क्योंकि जो है यहाँ पर आ, हमको एक संपोषी व्यतिकरण दिखाई दे रहा है और यहाँ पर जो है ये शर्तें लागू हो रही हैं, इसलिए हमको यहाँ पर दीप्त फ्रिंजें प्राप्त होंगी। जबकि यहाँ पर जो है ये दीप्त फ्रिंजें जो हैं वो पूरे की पूरी जो है किरणों के एक दूसरे के साथ में संपोषी व्यतिकरण बनाने के कारण हो रही हैं। इसके बाद की जो किरणें हैं वह लैम्डा बटा दो किरणों के कारण ही या लैम्डा बटा चार चार किरणों के कारण ही, लैम्डा बटा चार किरणों के कारण ही इस प्रकार से जो है बहुत ही कम प्रकाश की उपस्थिति के कारण हमको यहाँ पर जो है दीप्त फ्रिंजें प्राप्त हो रही हैं, इसलिए इनकी जो है इंटेंसिटी यानी कि इनकी तीव्रता भी लगातार कम होती जाएगी। अब जो है अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर जो है तीव्रता प्रतिरूप में हम क्या देख रहे हैं कि हमें शून्य यानी कि मध्य बिंदु पर जो है एक दीप्त फ्रिंज दिखाई दे रही है और इस दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई अगर हम निकालना चाहें तो इधर जो है ऋण ए बटा अल्फा और इधर भी ऋण ए बटा अल्फा, इन दोनों के बीच का जो है यहाँ पर बात हो रही है। तो इतनी दूरी तक जो है हमको दीप्त फ्रिंज मिलती है जो जिसको हम केंद्रीय दीप्त फ्रिंज कहते हैं और यहाँ पर जो है प्रकाश की तीव्रता सर्वाधिक होती है। इसके बाद में दूसरी जो है हमको दीप्त फ्रिंज जो है ऋण दो लैम्डा बटा अल्फा में प्राप्त हो रही है और यहाँ पर क्योंकि जो है कम प्रकाश के कारण यह दीप्त फ्रिंज दिखाई दे रही है, इसलिए इसकी तीव्रता भी कम होगी। और इसी प्रकार से जो है धीरे धीरे हमको बीच में अति तीव्र और उसके बाद में धीरे धीरे कम तीव्रता वाले फ्रिंजेस प्राप्त होते हैं। तो अब आप लोगों से प्रश्न क्या पूछा जाएगा आपसे जो है देखिए केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई द्वितीय उच्चिष्टों की चौड़ाई की दुगुनी होती है, मतलब ये है कि सभी फ्रिंजों की जो चौड़ाई होती है वो एक समान नहीं होती है। द्वितीयक उच्चिष्टों की तीव्रता क्रमशः कम होती जाती है, जबकि यंग स्लिट एक्सपेरिमेंट में सभी फ्रिंजों की जो है तीव्रता वो एक समान होती है। अगली बात है कि स्लिट की चौड़ाई अत्यंत कम होने पर ही विवर्तन प्रतिरूप दिखाई देता है। और यहाँ पर जो है हमको क्योंकि दो अलग-अलग स्रोतों की आवश्यकता नहीं है, इसलिए हमें कलाबद्ध स्रोतों की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। जबकि जो है जब हम यंग के द्विस्लिट उपयोग समीकरण मतलब प्रयोग का जो है बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हमें कलाबद्ध स्रोतों की आवश्यकता पड़ती है। केंद्रीय भाग की तीव्रता अधिकतम होती है, जिसे केंद्रीय उच्चिष्ट कहते हैं या सेंट्रल मैक्सिमा जो है बोलते हैं। और मान लो स्लिट एबी को अनेक भागों में विभाजित किया जाता है तो हाइगन के सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक भाग से जो है द्वितीयक तरंगिकाएं निकलेंगी।
तो ये जो है विवर्तन प्रतिरूप की विशेषताएं भी हम लोगों ने देख ली। अब जो है हम इसके निष्कर्ष के बारे में भी जो है यहाँ पर देख सकते हैं कि जो है किसी भी उच्चिष्ट की चौड़ाई तरंग दैर्ध्य के अनुक्रमानुपाती होती है। यहाँ पर तरंग दैर्ध्य जो है जितना होगा उतना जो है हमको चौड़ाई मिलेगी। फिर जो है और क्या देखते हैं, द्वितीयक उच्चिष्टों की चौड़ाई की दोगुनी होती है। फिर अगली बात क्या है, किसी भी उच्चिष्ट की चौड़ाई स्लिट की चौड़ाई अल्फा के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो ये सारी चीज़ें जो है हमको समझ में आती हैं। मुझे उम्मीद है कि आपने विवर्तन के लिए भी जो है हमारा जो डेरिवेशन था वो समझ लिया होगा। इस डेरिवेशन को समझने के बाद में अब आप आ, क्योंकि हम लोगों ने किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी दोनों चैप्टर जो है बहुत अच्छे से समझ लिए हैं, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप पूरे के पूरे चौदह अंक लेकर आएंगे। इसके आगे भी जो है हम बहुत सारे विषयों पर बात करते रहेंगे और जो है उन विषयों पर बात करने के बाद में हम अगले चैप्टर की ओर भी आगे बढ़ेंगे। तो हम जो है मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।